रहने को सदा दहर में आता नहीं कोई, तुम जैसे गए ऐसे भी जाता नहीं कोई। एक बार तो खुद मौत भी घबरा गई होगी। नमस्कार, स्वागत है आपका Hcn News में। आपके साथ मैं हूं अनुष्ठा सिंह। कहते हैं ना, इस दुनिया में जो आया है वो एक ना एक दिन जरूर जाएगा। बस फर्क इतना है कि कोई अपनी छाप छोड़कर चला जाता है तो कोई कुछ नहीं। आप लोगों को ये जानकर बहुत दुख हुआ होगा कि हमारे बीच एक प्रसिद्ध भारतीय पत्रकार, एंकर, संपादक रोहित सरदाना नहीं रहे। न्यूज़ की दुनिया में रोहित का जाना माना नाम है। पत्रकारिता की दुनिया में काम करने वाले रोहित सरदाना को लोग अपना आदर्श मानते हैं और उनके जैसे बनने की इच्छा रखते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं उन आखिरी कुछ लम्हों के बारे में। मरने से ठीक एक दिन पहले तक रोहित सरदाना ने अपने सहयोगियों को खूब प्रोत्साहित किया था काम को लेकर। मरने के ठीक एक दिन पहले तक उन्होंने Twitter पर ट्वीट कर लोगों से अपील की थी, किसी के लिए रेमडेसिविर इंजेक्शन की मांग की थी तो तो कभी ऑक्सीजन के लिए अपील की थी, तो कभी बेड्स को लेकर अपील की गई थी। लेकिन आज तक News Channel के senior anchor रोहित सरदाना का शुक्रवार को कोरोना के चलते निधन हो गया। उन आखिरी लम्हों तक उनके सहयोगियों को इंतजार था कि रोहित ठीक होकर कब वापस दफ्तर लौटेंगे, कब वो बेबाकी से वापस उन मुद्दों के बारे में बात करेंगे, कब वो बेबाकी से अपनी राय रखेंगे, कब वो वापस बैठकर हंसी मजाक करेंगे, कब वो बैठकर हर विषयों पर वार्तालाप करेंगे। आखिरी के कुछ लम्हों में भी उनके परिवार को आस थी, उनकी बेटियों को इंतजार था कि मेरे पापा घर लौट जाएंगे, एक बीवी को इंतजार था कि उसका पति जल्द से जल्द ठीक होकर उसके साथ वापस घर जाएगा। लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। बयालीस साल के रोहित ने नोएडा में एक निजी अस्पताल में अपनी आखिरी सांस ली। जैसे ही उनके निधन की खबर सामने आई, हर कोई हैरान रह गया। चैनल के लाइव शो में रोहित के साथी एंकर्स chitra tripathi, anjana om kashyap और syed ansari रो पड़े। एक एक करके सभी ने रोहित से जुड़ी यादों को शेयर किया और उन्हें उस वक्त संभालना भी मुश्किल हो गया था। सच में कितना कठिन रहा होगा वो समय कि आपके साथ काम करने वाला एक सहयोगी हमेशा हमेशा के लिए चला गया, अब वह कभी वापस लौट कर नहीं आएगा। कितना मुश्किल रहा होगा उस वक्त खुद को संभालना। भारतीय टेलीविजन News Channel जैसे कि zee news, आज तक आदि पर न्यूज़ प्रेजेंट करने वाले मशहूर न्यूज़ एंकर रोहित सरदाना का हाल ही में कोरोना वायरस के शिकार होने के कारण निधन हो गया। ये एक बेहद सफल और बेहतरीन एंकर थे, जिसके चलते इन्होंने मीडिया इंडस्ट्री में अपनी एक अलग ही पहचान बनाई थी। इस वीडियो में इनके जीवन एवं उपलब्धियों के बारे में बात करते हुए हम आपको बताते हैं कि रोहित सरदाना का जन्म हरियाणा के kurukshetra के शहर में हुआ था। वह एक मिडिल क्लास परिवार से संबंध रखते थे। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा kurukshetra में रहकर ही गीता निकेतन नाम के एक लोकल स्कूल से पूरी की थी। इसके बाद वे अपने कॉलेज की पढ़ाई के लिए हिसार आ गए। यहाँ पर रोहित ने गुरु जम्भेश्वर विज्ञान विश्वविद्यालय में दाखिला लिया और वहां से उन्होंने मनोविज्ञान में स्नातक एवं जनसंचार में परास्नातक की पढ़ाई करके डिग्री हासिल की। रोहित को बचपन से ही एक्टिंग एवं सिंगिंग का शौक, लेकिन वे बहुत ही अच्छे एंकर थे। शुरुआत में उन्होंने अपने करियर के लिए प्रिंट मीडिया को चुना। हालांकि प्रिंट मीडिया का चुनाव करके कुछ साल बाद उन्हें समझ आ गया था कि यह उनके लिए नहीं बना है। तब उन्होंने टीवी एंकर बनने का सोचा और वे इसके लिए इंटरव्यू देने लगे। इसके बाद इनकी रेडियो स्टेशन में जॉब लग गई। वे उसमें लगभग डेढ़ दो साल तक काम करते रहे। इसके बाद वे दिल्ली आ गए। दिल्ली आने के बाद उन्होंने ई टी वी में इंटर्नशिप करने का मौका मिला और उन्हें यहाँ जॉब भी ऑफर की गई। शुरू में वी टी एडिटर के रूप में काम कर रहे थे, लेकिन फिर वे धीरे धीरे आगे बढ़ते चले गए और उन्होंने न्यूज प्रेजेंटर के रूप में खुद की अलग ही पहचान बना ली। उन्होंने भारतीय News Channel zee news में एक बेहतरीन न्यूज एंकर एवं न्यूज प्रेजेंटर बन गए। इसमें रोहित का एक शो tal thok ke आया करता था, जो कि बहुत मशहूर शो हुआ करता था। सन उन्नीस सौ सत्रह से उन्होंने India टुडे के चैनल आज तक के साथ काम करना शुरू कर दिया। यहाँ पर वे dangal नाम के टीवी शो को होस्ट किया करते थे। रोहित सरदाना के नाम अनेक उपलब्धियां भी हैं, जैसे सर्वश्रेष्ठ news programme award, Delhi education society के द्वारा सर्वश्रेष्ठ न्यूज एंकर, इनके द्वारा किए गए कार्य के लिए माधव ज्योति सम्मान, इसके अलावा गणेश विद्यार्थी अवार्ड आदि। रोहित सरदाना की मृत्यु का कारण कोरोना की चपेट में आने से हुआ है। उसके बाद उन्हें दिल का दौरा पड़ गया। रोहित सरदाना भी इस बीमारी का शिकार हुए और इनकी तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को मृत्यु हो गई। इनकी मृत्यु नोएडा के एक निजी अस्पताल में हुई। रोहित सरदाना बीमारी के चलते आई सी यू में भर्ती थे। इनकी मृत्यु की खबर से सारी मीडिया इंडस्ट्री शोक में डूब गई। सभी ने अपना शोक ट्विटर के माध्यम से व्यक्त किया है। केवल मीडिया जगत के लोगों ने ही नहीं, बल्कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एवं मोदी सरकार के केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के साथ ही और बड़े राजनेताओं ने रोहित की मृत्यु के लिए शोक प्रकट किया है। इस तरह से कोरोना महामारी ने हमारे देश के एक बेहतरीन न्यूज प्रेजेंट करने वाले एंकर को हमसे छीन लिया। इस बात से तो हम सब वाकिफ है कि जब भी वरिष्ठ पत्रकार की बात की जाएगी तो रोहित सरदाना का नाम उसमें हमेशा शुमार होगा।
देश और दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए Hcn News. धन्यवाद।